हेलो फ्रेंड, आप सभी लोग स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल माइनिंग TARGET में एक बार फिर से। आज हम बात करने जा रहे हैं आपका ब्लास्टिंग एंड एक्सप्लोजिव के सेकंड पार्ट के बारे में। पहला पार्ट मैंने बनाया है, आप जाके प्लेलिस्ट में डाला है, देख सकते हैं। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, कहाँ कहाँ से ढूंढ के लिखना पड़ता है, पर आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे, एकदम डीमोटिवेट होते जा रहा हूँ। समझ में नहीं आ रहा कि वीडियो बनाऊँ क्या करूँ, सिर्फ मतलब कुछ भी अच्छा भाता ही नहीं है। हम सोचे फ्री में एकदम करा दें और कम समय बर्बाद हो और मतलब ऐसी चीज़ें डाला जाए जिससे आपको समय बर्बाद कम हो और आपको पॉइंट टू पॉइंट बात की जाए। पर क्या करें, सपोर्ट मिल नहीं रहा है आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा। तो चलिए फिर भी अब क्या कह सकता हूँ, तो अब ये सब कहने का ही मतलब है कि फ्रेंड्स काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो फिर आप लोग सपोर्ट नहीं करते हैं तो मज़ा नहीं आता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो, जो कि होने वाला है अपना ब्लास्टिंग एंड एक्सप्लोजिव का पार्ट सेकंड। आज बात करेंगे परमिटेड एक्सप्लोजिव से, मतलब अंडरग्राउंड एक्सप्लोजिव के ऊपर। कल हमने ओपन कास्ट पे ख़त्म किया था। तो परमिटेड एक्सप्लोजिव पहले अपन बात कर लेते हैं डीजीएमएस ने क्या-क्या क्राइटेरिया बनाया उसके बाद। तो चलिए शुरू करते हैं। Permitted explosive, it is approved by CMRS, Central Mining Research Station and DGMS. It is incapable to ignite fire damp और कोल्ड डस्ट। ठीक है, ये हम सिर्फ परमिटेड एक्सप्लोजिव के बारे में बात कर रहे हैं। क्या होता है परमिटेड एक्सप्लोजिव, इसको डोनेट कर डिनोट करते हैं लेटर पी से। The safety of primary explosive, ठीक है, क्या सेफ्टी उसके बारे में बात करते हैं। ये लो टेम्परेचर रहता है, ठीक है, इसका duration of flame produce one upon thousand second के लिए रहता है और इसमें कंटेंट कूलिंग एजेंट रहता है N A C L, K C L और एन ए एफ, ठीक है, जिसके कारण क्या रहता है अपना सेफ्टी प्राइमरी एक्सप्लोजिव रहता है। ठीक, अब बात कर लेते हैं कैटेगरी ऑफ परमिटेड एक्सप्लोजिव की। सबसे पहले अपना पी वन अनसीटेड एक्सप्लोजिव, इसके एग्जांपल है जैसे एजेक्स जी एंड गोडाइन, ठीक है, इसका उपयोग करते हैं कट ब्लास्टिंग में। अपना दूसरा पी टू, इसको सीटेड एक्सप्लोजिव कहते हैं। तीसरा है P three equivalent seated explosive, example है यूनिसेक्स जी और पेरमाडाइन, ठीक है, पैरामाडाइन। अब है अपना पी फोर, इसको अपन अल्ट्रा सेफ एक्सप्लोजिव कहते हैं, not manufactured in India, use delay firing, ठीक है, इसका उपयोग डिले फायरिंग में करते हैं। अगला है अपना पी फाइव, इसका उपयोग सॉलिड ब्लास्टिंग में करते हैं। इसका एग्जाम्पल है पेंटाडाइन, सोलेजेक्स, स्लरी एक्सप्लोजिव। अब बात करते हैं सीटेड एक्सप्लोजिव क्या है। Seated explosive is coated with seated N H C O three, मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट। अब ये क्या देता है, तो due to blasting N H C O three decompose, मतलब टूट जाता है and form C O two and H two O, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं कि क्या क्या चीज़ों को इग्नाइट करना है, मतलब हम किससे इग्नाइट करते हैं, ठीक है। जैसे अपना पहला है इलेक्ट्रिक डेटोनेटर, इसको हम एक्सप्लोड करते हैं, इसको इग्नाइट करते हैं एक्सप्लोडर से। सेफ्टी फ्यूज को अपन करते हैं मैच माचिस स्टिक से, डेटोनेटिंग फ्यूज को ऑर्डिनरी डेटोनेटर से, और नॉन कैप सेंसिटिव को अपन बूस्टर से करते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा, पूछ सकता है किसको किससे इग्नाइट करते हैं। एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात कर रहे हैं, कुछ भी इधर उधर की बात नहीं कर रहे हैं, जो आपके लिए एकदम जरूरी और ऐसा बता रहे हैं आपको ड्रिलिंग ब्लास्टिंग आप कहीं से नहीं पढ़ना पड़ेगा। हर एक पॉइंट कवर कर दिए सर्कुलर को लेके, डीजे देशमुख में भी जो दिया है पॉइंट और अपना रेगुलेशन में भी जो दिया है, ठीक है, और अलग से जो है सब कुछ कवर कर दिए हैं। अब बात करते हैं डेटोनेटर की। डेटोनेटर अपना स्मॉल कॉपर और एल्युमिनियम ट्यूब रहता है, ठीक है। It use to detonate high explosive. अब टाइप ऑफ डेटोनेटर होता है प्लेन डेटोनेटर और ऑर्डिनरी डेटोनेटर, दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। उसको इग्नाइट करते हैं सेफ्टी फ्यूज से। ऑर्डिनरी इलेक्ट्रिक डेटोनेटर दो टाइप के होते हैं, ठीक है। इसको फायर करते हैं बाय पासिंग इलेक्ट्रिक करंट। ये दो टाइप होते हैं, लो टेंशन डेटोनेटर और हाई टेंशन डेटोनेटर, याद रखेंगे। Ordinary detonator are instantaneous indicate, मतलब ये तुरंत फूट जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं डिले डेटोनेटर की। It is generally low tension electric detonator with a delay element. ये दो टाइप के होते हैं, हाफ सेकेंड और लॉन्ग डिले, और दूसरा होता है मिली सेकेंड और शॉर्ट डिले। ये दोनों चीज़ एक ही है। अपन इसका नंबर, ये नंबर एट तक के आते हैं, पर इसका अपन यूज नहीं करते माइंस में नंबर एट का। अपन से number six detonator are use in mining, ठीक है। The resistance of low tension detonator with पैंतालीस मीटर लॉन्ग जो अपना रहता है उसका कितना रहता है, सत्तर ओम, ठीक है, याद रखेंगे, सॉरी सात ओम, ठीक है। तो आप याद रखेंगे, लो टेंशन पूछ सकता है, वायर की लेंथ पैंतालीस मीटर है तो कितने ओम रहेगा, तो सात ओम, ठीक। पॉइंट टू पॉइंट जो आ सकता है question. Current required for ignition of fuse head zero point five ampere, ठीक है, M P S. Single detonator can be blasted with minimum voltage three point five volt, एकदम सब जरूरी है। अब बात करते हैं अपनी ब्लास्टिंग एसेसरीज के बारे में, ठीक है। सबसे पहले सेफ्टी फ्यूज, ये रहता है अपना ग्रेनाइट और गन पाउडर, ठीक है। इसकी बर्निंग स्पीड होती है सौ से 120 सेकंड पर मीटर, ठीक है। ये क्वेश्चन घुमा के पूछ सकता है, मैं एक एग्जांपल समझा देता हूँ, मतलब एक मीटर को जलने में 100 से 120 सेकंड लगता है। दूसरा अपना डेटोनेटिंग फ्यूज, इसका डाया होता है फाइव एम एम, वेट होता है इसका छः, आठ, दस और बारह, ठीक है, पर मीटर लेंथ। इसका बी ओ डी होता है पैंसठ सौ मीटर पर सेकंड, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं आगे अपना नॉनल के बारे में। ये क्या होता है, ये it is a non electric detonator, बहुत लोग इसमें क्वेश्चन रहता है। ये three M M external and five M M internal dia में रहता है। It can be blast by a detonator और अ डेटोनेटिंग कोड। बहुत सुरक्षित है ये, क्यों, किसी भी बाहरी कारण से खुद को नहीं फटेगा, ठीक है, मतलब अगर बिजली उजली तड़प रही है, ठीक है, जैसे बिजली कड़की है कुछ भी, ठीक। अब बात कर लेते हैं नॉलेज, नॉनल कोर किस नाम से जाना जाता है, आ सकता है nonel is also called shock tube ignition system भी बोलते हैं। अब बात करते हैं डेटोनेटिंग रिले की, ठीक है, it provide non electric firing system, ठीक। अब बात करते हैं नेप्सलिन डेटोनेटिंग रिले में यूज होता है, ठीक है।
तो यहाँ तक आगे समझ में। अब बात करते हैं अपना ब्लास्टोमीटर की। Test continuity of electric circuit for blasting, ठीक, याद रखें ब्लास्टोमीटर का उपयोग क्या है। अब accessories for short firing, set short firing क्या क्या एसेसरी है, तो पहला है अपना वुडन स्टेमिंग मतलब लकड़ी का, दूसरा scraper made of brass to clean the hole and detect crack, ठीक, तीसरा अपना picker use for inserting the detonator और डेटोनेटिंग फ्यूज और डेटोनेटर में छेद करने के लिए, ठीक है। स्क्रेपर का यूज होता है गड्ढे को साफ करने के लिए, पिकर को होता है डेटोनेटर को अंदर डालने के लिए और डेटोनेटर में छेद करते हैं जब बाहर डालते हैं, याद रखेंगे, पूछ सकता है स्क्रेपर और पिकर। अब बात करते हैं cases of blasting accident in open cast mine, किन किन कारणों से ओपन कास्ट माइन में एक्सीडेंट होता है जनरली। पहला है inadequate shelter, fly rock and misfire, और अदर कारण है इसमें premature blasting due to lightning और स्टॉर्म, ठीक है। दूसरा है premature blasting of charge hole while blasting in a hot strata. अब बात करते हैं कि क्या सावधानियां लेनी, एक साथ दो बेंच को ब्लास्ट नहीं करेंगे, नो ड्रिल और charging in a same time, ठीक है, एक समय में अपन क्या करेंगे, ड्रिल और चार्जिंग एक साथ नहीं करेंगे एक समय पे, ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट। अब बात कर ले अपना कुछ डीजीएमएस सर्कुलर है, ठीक है, कुछ रूल है उसके बारे में थोड़ा तीन पॉइंट है उसको बात कर लेते हैं। जैसे drilling blasting by scientific study करेंगे उसके बाद होगा। Overall charging of blasting officer कौन रहेगा, फर्स्ट क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट वाला ही होना चाहिए। He shall be assist by the adequate number of overman for help, ठीक है, ये पॉइंट पूछ सकता है। अब बात करते हैं चार्जिंग और स्टेमिंग की, करने के पहले क्या करना है। सबसे पहले आप उनको रेड फ्लैग लगा देना है। Charging shall be done day light hour only, ठीक है। डेक चार्जिंग को सॉफ्ट और हार्ड रॉक दोनों में हो वहाँ और फ्रेगमेंटेशन अच्छा मिले, इसलिए अपन कौन सा उपयोग करते हैं डेक चार्जिंग का। अब फायरिंग के लिए क्या सावधानियाँ लेना है, firing only day light hour में पहला, फायरिंग करने के तीस मिनट पहले डेंजर जोन को रेड फ्लैग से दिखाएंगे। डीप होल ब्लास्टिंग में स्लीपिंग होल को अवॉइड करना है। Blasting shall be done against free face, ठीक है। ब्लास्टिंग के लिए कोड ऑफ प्रैक्टिस मैनेजर बनाएगा, रिकॉर्ड ऑफ ब्लास्टिंग ऑफिसर और काउंटर साइन मैनेजर करेगा, ठीक है। स्लीपिंग होल का ड्यूरेशन मैनेजर फिक्स करेगा, मैनेजर एक्सप्लोजिव मैन्युफैक्चर कंपनी से डिस्कस करके डिसाइड करेगा। स्लीपिंग होल के दस के सौ मीटर के अंदर कोई पर्सन नहीं जाए, ठीक है। तो ये हो गया अपना फायरिंग को लेके। अब बात करते हैं हॉट स्टार्टर में कैसे ब्लास्टिंग करना है, इसमें क्या क्या सावधानी रखनी है। हॉट स्टार्टर में स्लरी एक्सप्लोजिव और इमल्सन एक्सप्लोजिव का यूज करेंगे। बेंटोक्साइड केमिकल का उपयोग करना है होल क्रैक है तो सील करने के लिए। होल में पानी भर के रखेंगे, ठीक है, जो भी हॉट स्टार्टर होल रहेगा। हॉटेस्ट होल में सबसे लास्ट में चार्ज करेंगे, याद रखिएगा। Charging and firing shall be done within two hour, दो घंटे के अंदर चार्जिंग और फायरिंग करना है। चार्जिंग के दौरान सीओ को मॉनिटरिंग करेंगे, अगर सीओ पचास पी एम से ज़्यादा है तो सभी आदमी को वहाँ से निकाल लेंगे, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत।
अब बात करते हैं अपना step to be taken when two gallery are about to join, ठीक है। जब दो गैलरी ज्वाइन होने वाली तो क्या अपन को सावधानियाँ लेनी है। ओवरमैन माइनिंग सरदार और शॉर्ट फायरर को इन्फॉर्म करेगा। ओवरमैन एक फेस का काम बंद कर देगा। ओवरमैन माइनिंग सरदार और शॉर्ट फायरर से डिसाइड करके चौकीदार को कहाँ बैठाना है डिसाइड करेगा। अगर शॉर्ट फायरर के पास पर्याप्त आदमी नहीं है तो ओवरमैन को इन्फॉर्म करेगा। पूछ सकता है अगर फेस में सी एच फोर मिलता है तो चार्जिंग स्टेमिंग ब्लास्टिंग डिस्ट्रिक्ट के रिटर्न साइड में बंद करा देगा, ये एकदम याद रखिएगा, ठीक है। और दो जो दो गैलरी क्या होती है जब ज्वाइन होती है। अब danger of solid blasting, solid blasting से क्या क्या डेंजर होता है। पहला blown out shot, miss fire, vibration ज़्यादा होगा, मोर सीओ फॉर्म होगा, मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड। अब precaution in solid blasting, solid blasting में क्या क्या प्रिकॉशन लेना है, सावधानियां। पहली है सॉलिड ब्लास्टिंग के लिए ओवरमैन मैनेजर और माइनिंग सरदार और जीटी सर्टिफिकेट वाला होना चाहिए, याद रखेगा। Authorise by manager for solid blasting, ठीक है, कौन ऑथराइज करेगा manager. Only P five explosive and non incendiary copper short delay detonator को उपयोग करना है, ठीक है। नॉन इंसेंटिव कॉपर का मतलब होता है दुर्घटना बस ब्लास्ट नहीं होता, ठीक है, जैसे गिर गया, ठीक है, तो अपने आप ब्लास्ट नहीं होगा। अगला है अपना ब्लास्टिंग पैटर्न और कितना एक्सप्लोजिव एक होल में डालेंगे मैनेजर तय करेगा। अब बात करते हैं फर्स्ट डिग्री और सेकंड डिग्री में। फर्स्ट और लास्ट होल के बीच का डिस्टेंस होगा अपना 150 मिली सेकंड से ज़्यादा नहीं, मतलब not exceed, याद रखिएगा। थर्ड डिग्री माइन में फर्स्ट एंड लास्ट होल में 100 मिली सेकंड से ज़्यादा नहीं होगा, not exceed, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड में 150 मिली सेकंड और थर्ड डिग्री माइंस में 100 milli second. Delay between two consecutive hole, दो होल लगातार, दो होल के बीच का डिले इंटरवल कितना होगा, 60 मीटर पर सेकेंड। दो होल के बीच की दूरी 60 सेंटीमीटर से not exceed, मतलब कम नहीं होगी, इसलिए मैं इंग्लिश में बता दूँगा, ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है, 60 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं रखना है। फर्स्ट डिग्री में 1000 ग्राम एक्सप्लोजिव यूज करना है, सेकंड और थर्ड डिग्री में पाँच सौ पैंसठ ग्राम एक्सप्लोजिव यूज करना है। सेकंड डिग्री में दो सौ चौरासी मीटर क्यूब पर मिनट हवा फेस से 4.5 मीटर तक पहुंचना चाहिए और फर्स्ट डिग्री माइंस में लास्ट वेंटिलेशन कनेक्शन से दो सौ चौरासी मीटर क्यूब पर मिनट हवा पहुंचना चाहिए। ये अपनी बात हो रही है सॉलिड ब्लास्टिंग में क्या क्या अपन को सावधानियां लेना है, ठीक है। फेस के 18 मीटर तक गैस चेक करेंगे, असिस्टेंट मैनेजर या ओवरमैन करेगा, ठीक है। सर्कुलर में ये 20 मीटर दिया है तो आप देख लेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक। 0.1 percent more than C H four अगर मिलता है मीथेन फर्स्ट डिग्री में और 0.5 परसेंट इन सेकेंड डिग्री तो ब्लास्टिंग नहीं करना है, रोक देना है। Number of hole in a round shall not be exceed 25, 25 से ज़्यादा होल अपना क्या है एक राउंड में नहीं होना चाहिए, 25 होल से ज़्यादा। Roof floor side all working within 90 metre place of firing, ठीक है, उसको क्या करना है, ट्रेंच विथ वाटर, मतलब वाटर से उसको सींच के रखना है 90 मीटर तक। सॉलिड ब्लास्टिंग की बात कर रहे हैं। No solid blasting shall be done within a sixty metre of any geological disturbance, ठीक है। तीस मीटर वाटर रहेगा छिड़काव में, ठीक है, कितने परसेंट उसमें वाटर रहेगा, तीस परसेंट। अब dealing with misfire, misfire से कैसे डील करना है उसके बारे में बात करते हैं। At least zero point three metre relieving hole underground mines में और ओपन कास्ट में थ्री मीटर में रिलीविंग होल लगाना है। ब्लोन आउट शॉट के कारण क्या है होने के, पहला इनएडिक्वेट स्टेमिंग, दूसरा over charging, under charging of explosive, ठीक है, ये याद रखेंगे। और large gap between two cartridge, hole not been properly clean, दो होल के बीच की दूरी सही ना हो, hole in wrong direction, hole गलत डायरेक्शन में, तो उससे क्या हो सकता है, ब्लोन आउट शॉट। पूरे रीजन याद रखिएगा, पूछ सकता है। सॉकेट क्या होता है, ब्लास्टिंग बाद जो होल छूट जाता है उसे सॉकेट बोलते हैं। इसमें एक्सप्लोजिव हो भी सकता है और नहीं भी। सॉकेट के चांस सॉलिड ब्लास्टिंग और डीले डेटोनेटर और स्टोन ड्रिफ्ट में ज़्यादा होते हैं। सॉकेट ट्रीटेड है मिसफायर। अब बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। होल के पूरे एक्सप्लोजिव को ना फोड़ पाना या तार कट जाए, कुछ भी कारण हो तो क्या हो जाता है, कट ऑफ हो जाता है। दो होल के बीच का अगर इंटरवल कम है और स्टार्टा ब्रोकन और distance between two adjacent hole is less than sixty metre, तो क्या हो सकता है, अपना कट ऑफ हो सकता है। ये कारण है, ये इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है कट ऑफ होने के कारण। कट ऑफ को हम कैसे ट्रीट करते हैं, मिस फायर के जैसे। कट ऑफ ट्रीटेड है मिस फायर, ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब आगे चलते हैं। डायरेक्ट इनिशिएशन का उपयोग कोल कटिंग मशीन और ब्लास्टिंग डन विथ स्लाइसेस में अपन करते हैं। डायरेक्ट इनिशिएशन में गैस इनिशिएशन के चांस कम होगा, ठीक है। सॉलिड ब्लास्टिंग और स्टोन ड्रिफ्ट के केस में इन्वर्स इनिशिएशन करते हैं, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। अब फ्री फेस की क्या है उसके बारे में समझते हैं। वो जगह देना जिसमें एक्सप्लोजिव चार्ज टूट सके। Stone drift, sinking shaft and solid blasting में फ्री फेस के लिए डीलर डिटोनेटर की मदद से देते हैं, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अब मिस फायर क्या होता है, explosive charge fail to explode in is called misfire. Misfire होने के कारण क्या है, मिस फायर समझ गए, explosive charge fail to explode is called a misfire. अब मिस फायर होने के कारण है एक्सप्लोजिव खराब है, ठीक है, डिफेक्टिव एक्सप्लोडर है और डेटोनेटर, डेटोनेटिंग वायर का कनेक्शन सही नहीं है, तो भी क्या हो सकता है, अपना मिस फायर हो सकता है, याद रखेंगे। अब precaution in a blasting in stone drift, ठीक है, स्टोन ड्रिफ्ट में ब्लास्टिंग करेंगे तो क्या प्रिकॉशन लेना है, इस, तो पहला stone drift are increase chances of socket and cut off, पहला क्या क्या होता है। दूसरा फेस से 1.2 मीटर तक पानी से साफ कर लेंगे, ठीक है, तो याद रखिएगा स्टोन ड्रिफ्ट के केस में क्या करना है, ठीक है, ब्लास्टिंग में ब्लास्टिंग इनवर्स इनिशिएशन से होगी, ठीक है। फिर रिंग ड्रिलिंग और कॉर्न कट का उपयोग करेंगे इसमें, ठीक है, ड्रिलिंग पैटर्न की बात करें। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको आप याद रखिएगा। Stemming shall be zero point one to one metre और up to mouth of the hole, ठीक है, स्टेमिंग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट उसका याद रखिए, ठीक है। दस मीटर के बाद में अगर कोल है तो, वैसे तो पाँच मीटर दिया है, सॉरी, तो पाँच मीटर के बाद अगर कोल है तो सिर्फ पर मीटर एक्सप्लोजिव को उपयोग करने, जैसे शाफ्ट सिंकिंग कर रहे हैं और पाँच मीटर के बाद अगर कोल है तो पर मीटर एक्सप्लोजिव को यूज करेंगे, ठीक। Cable shall not be shorter than 180 मीटर, ठीक है। 180 मीटर से क्या होगी, केबल शॉर्टर नहीं होगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखिएगा। अब अपन कल बात करेंगे इसके पार्ट तीन के बारे में, जिसमें अपन डिस्कस करेंगे ड्रिलिंग पैटर्न के बारे में, ठीक है, स्पेसिंग बर्डन, ठीक है, पीक पार्टिकल वेलोसिटी। तो ऐसे ही वीडियो के लिए आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब शेयर कर लीजिए, ताकि हम आपके लिए और ऐसे वीडियो लेके आते रहें। Thank you for watching my video.